Hello everyone, welcome back to our channel of Little Master Public School. Today I am going to teach chapter number 4 of science subject for the class 7th, which is heat. Okay, heat means garam. Okay, गर्मी। नाउ यहाँ पे जो फर्स्ट स्टैंजा है वहाँ पे बताया गया है कि चैप्टर नंबर थ्री में अपने ने क्या पढ़ा था और हमने यानी कि चैप्टर नंबर थ्री में जो भी क्लोथ्स है वो कहाँ से बनते हैं और हम वो कपड़े या फिर क्लोथ्स क्यों वियर करते हैं, ठीक है। तो अगर हमें कोल्ड फील होता है तो हम कैसे कपड़े पहनते हैं, वुलन के कपड़े पहनते हैं। अगर हमें हॉट फील होता है तो हम समर में कैसे कपड़े पहनते हैं, कॉटन के कपड़े पहनते हैं जो हमें कंफर्टेबल हो और जो हमें कूलिंग देता है, ठीक है। तो ये आपको क्या कर लेना है, रीड कर लेना है। Now four point one hot and cold, गरम और ठंडा। ओके, तो गरम और ठंडा हमें कैसे फील होता है, तो आप नॉर्मल फील कर सकते हो। जैसे कि देखो आइसक्रीम, आइसक्रीम कैसी होती है, कोल्ड होती है, वार्म तो होती नहीं है। Spoon in a tea cup, अगर गरम गरम चाय के अंदर हम चम्मच रखेंगे तो गर्म होता है यानी हॉट होता है कि कोल्ड होता है, तो हॉट होगा। फ्रूट जूस, जो फ्रूट का जूस होता है वो कैसा होता है, कोल्ड होता है। Handle of a frying pan, frying pan का जो हैंडल है वो कैसा होता है, कूल होता है कि वार्म होता है, तो वार्म होता है। अगर उसके ऊपर प्लास्टिक का से लगाया हुआ हो तो वो यानी वार्म नहीं होता है, लेकिन अगर विदाउट प्लास्टिक का होगा तो वो क्या हो जाता है, वार्म हो जाता है, हॉट हो जाता है, ठीक है। तो फोर पॉइंट वन एक्टिविटी है जिसे आपको करनी है। कैसे करोगे, तो आप एक कूल एकदम ठंडा ठंडा पानी लोगे और एक हॉट पानी लो, वाटर लोगे और एक मीडियम, मतलब दोनों मिक्स लोगे। फिर उसमें आपको हाँ, अंदर हैंड डाल के ऑब्जर्व करना है कि कौन सा पानी कैसा है। ओके, नाउ यहाँ पे देखो टेम्परेचर। ओके, एक वर्ड है टेम्परेचर। तो टेम्परेचर क्या होता है, तो reliable measure of the hotness of an object is its temperature. Means किसी भी ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट का हमें हॉटनेस पता चल रहा है। ओके, जिस भी ऑब्जेक्ट का हमें उसका मतलब कि तापमान पता चल रहा है। हॉटनेस मीन्स हो गया यानी ठंडा है गर्म है वैसा पता चल रहा है, ठीक है। तो उसे हम कहेंगे टेम्परेचर। किसे क्या कहेंगे, टेम्परेचर। ओके, हॉटनेस पता चल रही है उसे हम कहेंगे temperature. Temperature is measured by a device called thermometer. अब जो है टेम्परेचर है हॉट वाला, ठीक है, हॉट वाला टेम्परेचर है, किससे मेज़र करेंगे, तो थर्मोमीटर से। थर्मोमीटर आपने सुना होगा, आप जब भी यानी आपको बुखार आता है तो आप हॉस्पिटल में जाते हो तो थर्मोमीटर का यूज़ होता है, है ना।
ठीक है। Now measuring temperature. अब टेम्परेचर मेजर कैसे करते हैं? तो the thermometer that measures our body temperature is called a clinical thermometer. यानी जो थर्मोमीटर हमारे बॉडी का टेम्परेचर मेजर करता है, ऐसे थर्मोमीटर को क्या बोलते हैं? Clinical thermometer. Okay, तो क्लिनिकल थर्मोमीटर का यूज़ कैसे करते हैं, कहाँ पे होता है आपको मालूम है? कहाँ पे? हॉस्पिटल में। और अब तो लोग घर पे भी रखते हैं ताकि पता कर सके कि बॉडी का टेम्परेचर कितना है। Okay, A clinical thermometer consists of a long, narrow, uni- uniform glass tube. It has a bulb at one end. This bulb contains mercury. Okay, यहाँ पे देखो जो थर्मोमीटर की ड्राइंग दी गई है, इसी तरह का थर्मोमीटर होता है जो कि कैसा होता है, लॉन्ग लंबा होता है, थोड़ा नैरो सकरा होता है और एक कांच का बना होता है, ठीक है, कांच के ट्यूब का बना होता है। और इसके एंड में यानी कि जैसे कि हमारे पेन की जो नोक होती है उस तरह पॉइंट होता है, उस तरह यहाँ पे एंड में एक क्या होता है, बल्ब जैसा होता है और वो बल्ब में क्या होता है, मर्क्यूरी होता है। क्या होता है, मर्क्यूरी होता है, ठीक है। Outside the bulb a small shining thread of mercury can be seen. आज ये बल्ब जो है आप वहाँ पे देख सकते हो कि क्या आपको दिखेगा, mercury. You will also find a scale on the thermometer. आपको थर्मोमीटर के ऊपर स्केल भी दिखेंगे। The scale we we, we use in the Celsius scale. जो अगर हम टेम्परेचर हम अगर जानना चाहें तो हम किसमें बोलते हैं, सेल्सियस में। हम बोलते हैं ना क्या हमें इतना टेम्परेचर है, कोई अगर हम बुखार होता है तो डॉक्टर बोलते हैं सौ डिग्री सेल्सियस इसको बुखार है, ऐसा बोलते हैं। तो जो टेम्परेचर है वो किसमें मेज़र किया जाता है, सेल्सियस स्केल में। ओके, और इसे, इसे किससे इंडिकेट किया जाता है, तो डिग्री सेल्सियस से। Okay, indicated by degree Celsius. Now A clinical thermometer reads temperature from 35 degree Celsius to 42 degree Celsius. जो क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है वो कितना टेम्परेचर रीड कर सकता है, तो 35 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर क्लिनिकल थर्मोमीटर रीड कर सकता है। 4.2 है एक्टिविटी जिसमें हमें क्या सीखेंगे, रीडिंग अ थर्मोमीटर के थर्मोमीटर कैसे पढ़ते हैं। ओके, तो कैसे पढ़ते हैं यहाँ पे देखो आप। Suppose the bigger marker read 1 degree and यहाँ जो वह आपका थर्मोमीटर है वो किसमें फाइव डिवीज़न में बटा होता है। ओके, मतलब जो बिग जैसे आपकी स्केल होती है, स्केल में कैसे main main one two three four ऐसे होता है और उसके अंदर फाइव अलग सेक्शन होते हैं ना, फाइव डिवीज़न होते हैं ना, तो उसको हम कैसे रीड करेंगे? We can read one by five is equal to zero point two degree Celsius. Okay, अब देखो जब भी आप थर्मोमीटर का यूज़ करते हो तो उसे वॉश करने के बाद अच्छे से, सॉरी, यूज़ करने के बाद अच्छे से वॉश कर लेने का, यूज़ करने के बाद वॉश कर लेने का, फिर दोबारा यूज़ में लेने का। ओके, कैसे ही वॉश करने का, तो एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन में उसे वॉश कर लेने का। Now the, uh, the normal temperature of human body is 37 degree Celsius. जो ह्यूमन का नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? 37 degree Celsius. Note that the temperature is stated with the with its unit. Okay, अब 4.3 क्या है? एक्टिविटी है जो कि आपको करनी है, रीड करनी है। ओके, अच्छी तरह से। Now 4.3 laboratory thermometer. Okay, clinical हमने थर्मोमीटर पढ़ लिया, अब पढ़ेंगे लेबोरेटरी। तो क्या होता है ये, ठीक है, फॉर this purpose, मतलब अलग अलग, वो तो वो वाला जो क्लिनिकल थर्मोमीटर वो किस लिए यूज़ किया जाता है? बॉडी के टेम्परेचर के लिए। लेकिन ना सिर्फ हम बॉडी का टेम्परेचर ही थोड़ी ना मेज़र करते हैं, हम और भी चीज़ मेज़र करते हैं। तो अलग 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 पर्पस के लिए अलग थर्मोमीटर का यूज़ किया जाता है। One such thermometer is known as the laboratory thermometer. Okay, आप प्रयोगशाला में भी जाते हो, ओके, तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा इस तरह का एक थर्मोमीटर होता है जहाँ पे वहाँ के सॉल्यूशन को मेज़र किया जाता है। ओके, यहाँ पे ये जो देखो लॉन्ग वाला दिख रहा है थर्मोमीटर, इसे कहते हैं लेबोरेटरी थर्मोमीटर। ओके, और जो देखो इस थर्मोमीटर का जो टेम्परेचर है वो कहाँ से कहाँ तक है, तो minus ten degree Celsius to one hundred ten degree Celsius तक होता है। Okay, now 4.4 activity है जो कि आपको क्या कर लेनी है, रीड कर लेनी है। 4.5 भी एक्टिविटी है जो कि क्या कर लेनी है, रीड कर लेनी है। नाउ 4.
सिक्स की एक्टिविटी है, उससे पहले एक टॉपिक है, क्या है? फोर पॉइंट फोर में देखो ट्रांसफ़र ऑफ हीट, मतलब हीट का ट्रांसफ़र कैसे होता है। ओके, तो देखो जब भी हम यानी पेन को फायर पे रखते हैं तो हमने देखा कि उसका जो हैंडल होता है वो क्या हो जाता है, हॉट हो जाता है, राइट। तो इस तरह से हम क्या देख सकते हैं कि हीट का क्या हो रहा है, ट्रांसफ़र हो रहा है। ओके, नाउ यहाँ पे देखो फोर पॉइंट सिक्स में एक एक्टिविटी है जो कि आपको करनी है। क्या है? The process by which heat is transferred from the hotter end to the colder end of an object is known as conduction. देखो कंडक्शन किसे कहते हैं, तो ध्यान से सुनना, वह प्रोसेस जिसमें हीट हॉटर मतलब हॉट वाली जगह से कोल्ड वाली जगह तक जाती है ऑब्जेक्ट की, तो उसे कहते हैं कंडक्शन। मतलब गर्म जगह से होते हुए कहाँ जाती है, ठंडी जगह में जाती है, तो उसे कहते हैं conduction. Okay, in solid generally the heat is transferred by the process of conduction. जो सॉलिड ऑब्जेक्ट होते हैं, ओके, जो ठोस होते हैं ऑब्जेक्ट, उनमें कैसे कैसे यानी कि हीट ट्रांसफ़र होती है, तो कंडक्शन से। ओके, now four point seven activity में क्या दिया गया है, कंडक्टर्स। तो कंडक्टर्स क्या होते हैं? The materials which allow heat to pass through them easily are conductors of heat. मतलब जिस मटेरियल में हीट आसानी से ट्रांसफ़र हो जाए तो ऐसे मटेरियल को, को क्या बोलते हैं, conductors of heat. For example aluminium, iron and copper. Okay, now next is insulators. तो the materials which do not allow heat to pass through the easily are poor conductors of heat such as plastic, wood. Poor conductors are known as insulators. Okay, means insulators किसे कहते हैं? मीन्स जिसमें हीट का आसानी से, ए, आ, मतलब कि आसानी से पास ना हो। ओके, मतलब वो जैसे देखो प्लास्टिक है, प्लास्टिक को अगर आप फायर पे रखोगे तो क्या हो जाएगा, वो जल जाएगा। ओके, तो ये सब जो पुअर कंडक्टर होते हैं, पुअर कंडक्टर को क्या कहते हैं, इंसुलेटर कहते हैं। फॉर इंसुलेटर के एग्जांपल है wood, plastic etcetera. Okay, now four point eight है जो, उसमें क्या है, एक्टिविटी है। ये सब एक्टिविटी आपको एक बार रीड कर लेनी है अच्छी तरह से। ओके, now convection. Convection क्या होता है, तो जिस प्रोसेस मतलब कि जिस प्रोसेस में हम जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने एक बर्तन लिया है, बर्तन में पानी रखा है, वाटर रखा है, ठीक है, और उसको फायर में रख दिया है, गैस पे रख दिया है गर्म करने के लिए। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? कन्वेक्शन। मतलब किसी मोड की वजह से, किसी मोड की वजह से हीट ट्रांसफ़र हो रहा है, है ना। पहले हमने बर्तन रखा, फिर बर्तन के ऊपर अंदर पानी रखा तो वो हीट हो रहा है, गर्म हो रहा है। तो इस प्रोसेस को कहेंगे हम कन्वेक्शन। क्या कहेंगे? कन्वेक्शन। ओके, 4.9 एक्टिविटी कर लेनी है आपको। नाउ यहाँ पे एक वर्ड दिख रहा है, क्या है? सी ब्रीज। ओके, तो सी ब्रीज क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। The air over the land becomes hotter and rises up. The cooler air from the sea rushes in towards the land to take its place. The warm air from the land moves toward the sea to complete the cycle. मतलब जो लैंड की आपने डे के टाइम देखा होगा, लैंड में जो, लैंड की जो एयर होती है वो क्या रहती है? हॉट रहती है, गर्म रहती है, है ना। और जो शी की सी साइड आप देखोगे वहाँ की जो एयर रहती है वो कोल्ड रहती है, कूलर रहती है, ठीक है। तो जो एयर होती है वो जो सी, जो एयर सी की तरफ से आती है ऐसी एयर को बोलते हैं सी ब्रीज। ओके, और जो एयर लैंड की तरफ से आती है उसे कहेंगे लैंड ब्रीज। ओके, नाउ यहाँ पे देखो एक सर्कल साइकिल दिया गया है, सर्कल का साइकिल, ठीक है। तो क्या है, डे टाइम में क्या होता है, सी की तरफ से कोल्ड हवा मतलब कोल्ड एयर लैंड की तरफ जाती है, और नाइट के टाइम क्या होता है कि लैंड की तरफ से कूल यानी कोल्ड एयर सी की तरफ जाती है। ओके, मीन्स डे के टाइम देखो कैसी प्रोसेस होती है, सी से हमें कूल एयर कहाँ मिल, कहाँ पे मिलती है, लैंड पे मिलती है, और डे नाइट के टाइम पे कूल एयर कहाँ पे जाती है, सी के टाइम, सी की तरफ जाती है। ओके, अब देखो रेडिएशन वर्ड दिख रहा होगा आपको। From the sun the heat comes to us by the another process known as radiation, है ना। सन से हमें क्या मिलता है, हीट मिलती है, राइट। तो सन से जो हीट हमें मिलती है अलग-अलग प्रोसेस से, तो इसे हम क्या कहते हैं, रेडिएशन। क्या कहते हैं, रेडिएशन। सन हमें डायरेक्ट नहीं मिलता, मतलब एक तरह से डायरेक्ट मिलता है, पर जो सन की रेज होती है वो हम पे डायरेक्ट नहीं पड़ती है, हमारे एटमॉस्फेयर के अलग-अलग लेवल से होके आती है, ठीक है। तो उसे कहते हैं रेडिएशन। ओके, नाउ 4.5 है kinds of clothes we wear in summer and winter. कपड़ों के प्रकार जो हम गर्मी के टाइम और ठंडी के टाइम पे पहनते हैं। तो देखो ठंडी के टाइम पे हम वुलन के, मतलब विंटर के टाइम पे हम वुलन के कपड़े पहनते हैं, और समर के टाइम पे हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं। तो क्यों पहनते हैं हम ऐसे? तो देखो, और एक बात ये भी है कि जो विंटर के टाइम पे हम डार्क कलर के कपड़े पहनते हैं और समर के टाइम हम लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं। तो डार्क डार्क कलर के कपड़े क्यों पहनते हैं? तो dark surface absorb more heat. जो डार्क कलर होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट को ऑब्जर्व करता है, इसलिए हमें तब कंफर्टेबल होता है वो कपड़ों में, इसलिए हम वो कपड़े पहनते हैं। अब लाइट कलर क्या करता है? तो लाइट कलर के जो कपड़े होते हैं वो क्या करते हैं? रिफ्लेक्ट करते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं हीट को, ओके, जिससे कि हमें उसमें कंफर्टेबल होता है और हमें ठंडा फील होता है। इसके लिए हम समर के टाइम पे लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं। Woollen clothes keep us warm in winter. जो वुलन के क्लोथ्स होते हैं वो हमें विंटर के टाइम पे गर्म रखते हैं, है ना, राइट। इसीलिए तो हम विंटर के टाइम पे वुलन के क्लोथ्स पहनते हैं। तो वूल इज़ पुअर कंडक्टर. जो वूल है वो हीट का पुअर कंडक्शन है, सॉरी कंडक्टर है। जो वूल है वो हीट का पुअर कंडक्टर है, इसीलिए हम जो वो एयर को क्या कर लेता है, ट्रैप कर लेता है वूल के अंदर, इसीलिए हमें वो कपड़े पहनने से क्या फील होता है, गर्मी फील होती है, हॉटनेस फील होता है। ओके, सो दैट यहाँ पे आपका चैप्टर हो जाता है फिनिश। आई होप आप सबको ये चैप्टर अच्छी तरह से समझ में आया होगा एंड जो भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हो। Okay, then thank you for watching this video.